String or binary data would be truncated का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। String or binary data would be truncated जो है वो एक error message होता है और ये error message आपको तब आता है जब आप कोई डेटाबेस एंटर करने की या डेटाबेस को अपडेट करने की कोशिश करते हैं। और इसका आने का कारण आमतौर पर यह होता है कि मान लीजिए किसी String में या किसी भी लाइन में आप 100 कैरेक्टर्स लिख सकते हैं, लेकिन आपने 150 कैरेक्टर्स लिख दिए या 100 से ज़्यादा कैरेक्टर कैरेक्टर आपने लिख दिए, तब आपको ऐसा error message आता है। यानी कि एक ही सेल में या एक ही कॉलम में जितना स्पेसिफिक डेटा आप डाल सकते थे उससे ज़्यादा डेटा जब आप इंसर्ट करने की, एंटर करने की कोशिश करते हैं तो उस समय आपको ऐसा error message दिखाई देता है। यानी कि मान लीजिए कोई कॉलम है जिसमें आप 10 लेटर्स ही लिख सकते थे, लेकिन आपने 12 लिख दिए, तो वो उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा क्योंकि उसमें कटिंग कर देगा, उसको वो है उसमें 10 कैरेक्टर्स तक जो चीज़ है वो आ जाएगी। तो वही आपको यहाँ पर कहा गया है कि String or binary data would be truncated, यानी कि जो String या जो binary डेटा आपने डाला है उसको छंटनी कर दी जाएगी, उसको इतना ही डेटा रहेगा जितना इसमें आपका है, मतलब जितना इस, इसकी स्पेसिफिक लिमिट है। तो आप एक बार चेक करके कहीं आप कोई ज़्यादा चीज़ तो कॉपी पेस्ट नहीं कर रहे हैं या आपका जो मैसेज जो भी आप डालने की कोशिश कर रहे हैं वो आपकी जितनी स्पेसिफाइड लेंथ है उससे ज़्यादा तो नहीं है। तो अगर आप इसको देखकर डालेंगे तो ये आपका हो जाएगा। इसके बारे में और अधिक अगर पढ़ना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पर दिया गया, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।